नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन की फसल में छाछ और गुड़ के उपयोग और फायदों के बारे में। क्या लहसुन की फसल में छाछ और गुड़ का उपयोग करना चाहिए या फिर नहीं? अगर हम इनका उपयोग कर सकते हैं तो किस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं, कितनी मात्रा में उपयोग कर सकते हैं और इनके क्या रिजल्ट हमें देखने को मिल सकते हैं, इस विषय पर आज इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करने वाले हैं। हम सभी किसान भाइयों के घरों में छाछ तो हमेशा अवेलेबल रहती ही है, क्योंकि किसान भाई खेती करने के साथ साथ पशुपालन का काम भी करते हैं और सभी किसानों के पास कम से कम एक या फिर दो जानवर तो होते ही है। तो जिन किसान भाइयों के घरों में जानवर होते हैं उनके घरों में छाछ अवश्य अवेलेबल रहती है। छाछ का उपयोग हम खाने पीने की चीज़ों में करते हैं, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि छाछ का उपयोग हम अपनी फसलों की पैदावार बढ़ाने बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं? तो आइए इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में समझेंगे कि छाछ का उपयोग करने से लहसुन की फसल में क्या फ़ायदा होगा, गुड़ का उपयोग करने से क्या फ़ायदा होने वाला है। तो पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और जितने भी किसान भाई चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की नई नई जानकारियाँ देखने को मिलती रहेगी। और आप सभी किसान भाइयों से एक और रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को आप कम से कम पाँच से दस दिनों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले छाछ के बारे में। छाछ जो कि हम आम भाषा में खाटी छाछ के नाम से उसको जानते हैं। आप में से बहुत सारे किसान भाई जैविक खेती करते होंगे। जैविक खेती में कभी न कभी खाटी छाछ का उपयोग आपने किया ही होगा। खाटी छाछ के अंदर वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और कई प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व पाए जाते हैं और सबसे मुख्य चीज़ इसके अंदर कैल्शियम पाया जाता है। इसके अलावा खाटी छाछ का जब हम किसी भी फसल पर उपयोग करते हैं तो यह एक कीटनाशक की तरह हमारी फसल में काम करता है। कीटनाशक और टॉनिक की तरह हमारी फसल में काम करता है। अगर हम खाटी छाछ का उपयोग लहसुन की फसल में 30, 40, 50, 60 या 70 दिन की स्टेज पर भी करते हैं तो भी हमें इसके अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं। खाटी छाछ का उपयोग करने से थ्रिप्स जैसी समस्या पर भी कंट्रोल होता है, साथ ही साथ लहसुन की ग्रोथ भी अच्छी बनती है, लहसुन का पौधा मजबूत बनता है। अब बात करते हैं गुड़ के बारे में। गुड़ के अंदर भी कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिनमें से सबसे मुख्य चीज़ होती है protein. Protein, carbohydrate, ferrous, magnesium और फास्फोरस, ये सभी चीज़ें गुड़ के अंदर पाई जाती है और गुड़ ह्यूमिक एसिड की तरह हमारी फसलों में काम करता है। तो अब अगर आप गुड़ का उपयोग करते हैं तो गुड़ से भी आपकी फसल की अच्छी ग्रोथ बनती है, फसल को मजबूती मिलती है, फसल में जो रुकी हुई ग्रोथ होती है वो फिर से शुरू हो जाती है।
लेकिन मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप इसका उपयोग करें ही करें। अगर आपकी इच्छा हो तो आप उपयोग कर सकते हैं। मैंने मेरी अफीम और लहसुन की फसल में इसका उपयोग किया है और मुझे काफ़ी अच्छे परिणाम मिले हैं। हालांकि गुड़ का उपयोग मैंने पहले कर लिया था, इस समय पर मैंने छाछ का उपयोग किया है। गुड़ से संबंधित वीडियो तो मैंने कब का आपको दिखा दिया है, अगर आपने देखा होगा तो आपको जानकारी मिल चुकी होगी। तो किसान भाइयों, इस तरीके से हम गुड़ का उपयोग करके फ़ायदा ले सकते हैं। बात कर लेते हैं अब इनकी मात्रा के बारे में। तो आप स्प्रे के माध्यम से इनका यूज कर सकते हैं। स्प्रे की बात करें तो स्प्रे में आप एक लीटर खाटी छाछ को एक स्प्रे पंप में डालकर स्प्रे करें। और अगर गुड़ की बात करें तो कम से कम 100 ग्राम पर पंप के हिसाब से आप गुड़ की मात्रा रखें, यानी कि एक किलोग्राम गुड़ प्रति एकड़ के हिसाब से और 10 लीटर खाटी छाछ प्रति एकड़ के हिसाब से मात्रा रखकर आप स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों का मानना है कि गुड़ का उपयोग करने से थ्रिप्स जैसी समस्याएं पनपती है, तो किसान भाइयों ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप निश्चिंत रहें, थ्रिप्स की समस्या गुड़ का उपयोग करने से नहीं आती है। और ये दोनों ही चीज़ें जैविक चीज़ें हैं, इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर इनकी मात्रा थोड़ी बहुत ज़्यादा या फिर कम रह जाती है तो इससे हमारी फसल पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि यहाँ पर इसी प्रकार की जानकारी आपको देखने को मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।